नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल PURITY of life में मैं Neelam Shukla आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को Vijaya Ekadashi कहा जाता है और इस साल ये Ekadashi Kab Hai, व्रत हमें कब करना है, पारण का शुभ मुहूर्त क्या है, पूजा की विधि क्या है, इस व्रत का महत्व क्या है, ये सभी बातें मैं आपको आज की इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। दोस्तों, Vijaya Ekadashi के बारे में शास्त्रों में ऐसा वर्णित है कि आज के दिन यानी एकादशी तिथि के दिन जब हम व्रत करते हैं तो जीवन के हर क्षेत्र में सफलता मिलती है। जीवन के हर क्षेत्र में सफलता दिलाने वाली मानी जाती है Vijaya Ekadashi. आज के दिन अगर भगवान श्री हरि विष्णु की हम विधिवत पूजा करें, आराधना करें, व्रत रखें, नियमों का पालन करें तो सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। पूर्व जन्म के जो हमारे पाप होते हैं, जो भी संचित पाप कर्म होते हैं, वो सभी पाप कर्म नष्ट होकर भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा मिलती है हमें। तो बहुत अधिक महत्व है शास्त्रों में एकादशी के व्रत का। और Vijaya Ekadashi का व्रत तो ऐसा कहा जाता है कि भगवान श्री राम ने भी किया था। जब उन्हें लंका पर विजय पानी थी तो भगवान श्री राम ने Vijaya Ekadashi का व्रत किया था और समुद्र के किनारे पूजा की थी। और इसी के प्रभाव से ऐसा शास्त्रों में वर्णित है कि उन्होंने लंका पर विजय पाई थी। तो बहुत अधिक प्रभाव है Vijaya Ekadashi का व्रत का और बहुत अधिक महात्म्य है। तो आज के दिन अगर आप व्रत नहीं रख पाते हैं तो आप पूजा ज़रूर करें, भगवान श्री हरि विष्णु की आराधना करें, तो भी आपको आज के व्रत का पूर्ण फल प्राप्त हो जाता है। बात करें Vijaya Ekadashi के दिन पूजा कैसे करनी चाहिए। दोस्तों, एकादशी के व्रत में नियमों का पालन हमें दशमी तिथि से ही करना होता है। जैसे दशमी तिथि के दिन आप प्रातःकाल जल्दी उठते हैं, स्नान करें। स्नान करने के बाद आप सात्विक भोजन लेते हैं। सात्विक भोजन मतलब आपके भोजन में लहसुन प्याज नहीं होना चाहिए और इस तरह से आप सात्विक भोजन बनाएं, उसे ग्रहण करें। शाम को सूर्यास्त के बाद भोजन नहीं किया जाता है तो सूर्यास्त से पहले ही आप जो भी खाना चाहते हैं वो खा सकते हैं, लेकिन भोजन आपका सात्विक होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। भूमि पर शयन का विधान है आज के दिन, तो संभव हो तो भूमि पर शयन करें और आज के दिन ब्रह्मचर्य का पूर्ण रूप से पालन करना चाहिए। इसके बाद एकादशी के दिन आप प्रातःकाल जल्दी उठें, स्नान करें। स्नान के बाद साफ स्वच्छ वस्त्र धारण करें। उसके बाद एकादशी व्रत का आपको संकल्प लेना है कि आज आप एकादशी का व्रत कर रहे हैं। अगर आप किसी विशेष कामना से कर रहे हैं तो अपनी मनोकामना भगवान श्री हरि के सामने बोलें और प्रार्थना करें उससे, उनसे कि आपकी मनोकामना शीघ्र ही पूर्ण हो जाए। पूरे दिन आपको भगवान श्री हरि विष्णु के नाम का स्मरण करना है। पूजा करते समय आपको ध्यान रखना है भगवान श्री हरि विष्णु की अगर कोई मूर्ति है, कोई विग्रह है, आप उसका स्नान करा सकते हैं। पीले वस्त्र उन्हें धारण कराएं और उनको पीले पुष्पों से पूजा करें, पीले फल, पीले नैवेद्य अर्पित करें। इस तरह से भगवान की प्रिय वस्तुएं उन्हें अर्पित करें और भगवान श्री हरि विष्णु को पंचामृत या खीर बनाकर उसमें तुलसी के पत्ते डालकर उन्हें अर्पित करने से सभी प्रकार की कामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। तो आज आपको इस तरह से भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा करनी चाहिए।
और दिन भर आपको व्रत रखना है, भगवान श्री हरि विष्णु के नाम का, उनके मंत्र का स्मरण करना है। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ आप कर सकते हैं जब आप सुबह पूजा कर रहे हैं तो, और या फिर आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप यथासंभव कर सकते हैं, चाहे तो माला से कर सकते हैं या फिर समय के अनुसार जितना समय भी आप करना चाहते हैं कर सकते हैं। पूरे दिन भी आपको अपने मन ही मन इस मंत्र का स्मरण करते रहना है। भगवान विष्णु के 108 नामों का भी आप जप कर सकते हैं। मतलब आज के दिन भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में ही बीते, यही ध्यान रखना है पूरे दिन आपको। और आप चाहे तो व्रत निर्जल रख सकते हैं, चाहे तो फलाहार के साथ रख सकते हैं। तो जैसे भी संभव हो आप पूरे दिन व्रत रखें और शाम के समय फिर भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा कर सकते हैं। भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा में आप चाहे तो कलश की स्थापना करें या फिर बिना कलश के भी आप, बिना कलश स्थापना किए भी आप भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा अपने घर के मंदिर में उनका चित्र जो है वो स्थापित कर लें, या मूर्ति है, कोई विग्रह है तो उसे स्थापित करें और इस तरह से उनकी पूजा करें। शाम को जब आप पूजा कर रहे हैं तो आपको एक दीपक जलाना है शुद्ध घी का। दीपक आपको सुबह भी जलाना है, लेकिन शाम को फिर से दीपक जलाएं। रात को जो आप दीपक जलाएंगे वो एक अखंड दीपक होगा जो कि पूरी रात्रि जलेगा, क्योंकि रात्रि में जागरण का विधान होता है एकादशी तिथि के दिन। तो जितने समय भी संभव हो आप जाग कर और भगवान श्री हरि विष्णु के नाम का स्मरण करें, भजन कीर्तन करें, इसका बहुत अधिक पुण्य फल प्राप्त होता है। तो रात्रि में एक दीपक आप अखंड जलाएंगे शुद्ध घी का और भगवान श्री हरि विष्णु के सामने उनके मंत्रों का जप करें, उनके नाम का स्मरण करें। अगले दिन सुबह आपको फिर से स्नान करना होता है, भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा करेंगे और उसके बाद आप पारण करेंगे। और पारण से पहले आपको ध्यान रखना है कि आपको किसी ब्राह्मण को भोजन कराना है। तो आज आप चाहें तो किसी ब्राह्मण को घर बुलाकर भोजन करा सकते हैं, और अगर ऐसा संभव नहीं है तो आप किसी भी ब्राह्मण के निमित्त आप भोजन की सामग्री, वस्त्र इत्यादि दान करना चाहते हैं तो वो भी दान कर सकते हैं। फल दान करें। आज आप जितना अधिक दान करेंगे उतने अधिक पुण्य फल की प्राप्ति होगी। तो अपने समर्थ्य के अनुसार आप यथासंभव दान की सामग्री निकाल दें। उसके बाद आप शुभ मुहूर्त में पारण करें। पारण हमेशा शुभ मुहूर्त में करना चाहिए। पारण का समय अगर आप टाल देते हैं, जैसे पारण का समय बीत जाता है उसके बाद पारण करते हैं, तो व्रत का फल आपको बिल्कुल भी प्राप्त नहीं होता है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं करें। जो भी पारण का शुभ मुहूर्त होता है उसी समय में आपको पारण करना चाहिए। आज आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है जो भूल कर भी नहीं करना चाहिए। जैसे आज के दिन आप किसी की निंदा नहीं करें, किसी के भी बारे में गलत बात नहीं बोलें। अपने खान पान पर आपको संयम रखना है, इसके साथ ही अपने व्यवहार पर भी संयम रखना है। व्यवहार पर संयम मतलब होता है कि आप किसी को भी ऐसे वचन ना बोलें जिससे उनको दुख हो। तो कठोर वाणी का प्रयोग आपको नहीं करना है, झूठ नहीं बोलना है आज आपको बिल्कुल भी, और किसी की भी बुराई नहीं करनी है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। रात्रि में शयन नहीं करना है, जितना समय संभव हो। वैसे तो पूरी रात्रि जागरण का विधान है, पर जितने समय भी आप जग सकते हैं जरूर प्रयास करें कि जगकर आप भगवान श्री हरि विष्णु के मंत्र का जप करें। इस तरह से आपको पूजा आराधना करनी है। आज आपको विशेष उपाय क्या करना है, इससे पहले जान लेते हैं कि एकादशी तिथि कब है, व्रत हमें कब करना है। दोस्तों, Vijaya Ekadashi का जो शुभ मुहूर्त है ग्यारह आठ मार्च को शुरू हो रहा है ये एकादशी तिथि। एकादशी तिथि का प्रारंभ हो रहा है आठ मार्च को, दिन सोमवार है, तीन बजकर चौवालीस मिनट से, और एकादशी तिथि समाप्त हो रही है नौ मार्च को, दिन मंगलवार है, तीन बजकर दो मिनट पर दोपहर में। तो उदया तिथि हो रही है नौ मार्च के दिन, यानी मंगलवार के दिन। तो व्रत हमें रखना है नौ मार्च को, दिन मंगलवार है, और पारण करना है दस मार्च के दिन। दस मार्च को जो पारण का शुभ मुहूर्त है वो है छः बजकर सैंतीस मिनट से आठ बजकर उनसठ मिनट तक। पारण का कुल समय होगा दो घंटे इक्कीस मिनट का। तो ये शुभ मुहूर्त है पारण का, जो आपको ध्यान रखना है कि इसी समय में आपको पारण कर लेना है। समय बीतने के बाद पारण करने से व्रत का लाभ नहीं मिलता है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। आज आपको विशेष क्या करना है जिससे कि श्री हरि विष्णु की कृपा आपको मिले और जीवन के हर क्षेत्र में आपको सफलता मिले। दोस्तों, आज के दिन तुलसी पूजा का विशेष महत्व है, लेकिन सुबह सुबह तुलसी में जल नहीं देना चाहिए, क्योंकि आज तुलसी का निर्जल व्रत माना जाता है। तो तुलसी में आप जल नहीं देंगे, लेकिन उनको शाम के समय दीपक जरूर जलाएं और शाम को जब तुलसी में दीपक जलाते हैं उनसे प्रार्थना करें, आपकी जो भी कामना है वो पूर्ण हो जाए, इसके लिए प्रार्थना करें। तुलसी की ग्यारह परिक्रमा करें, चाहे तो तुलसी मंत्र का जाप करते हुए या फिर ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप करते हुए ग्यारह परिक्रमा करें। इससे जीवन के हर सुख की प्राप्ति हो जाती है, धन वैभव हर सुख की प्राप्ति हो जाती है तुलसी पूजा से, क्योंकि भगवान श्री हरि विष्णु को तुलसी बहुत प्रिय है। आज के दिन पीपल के पेड़ में भी जल जरूर अर्पित करना चाहिए, इससे लक्ष्मी का आगमन आपके घर में होगा। तांबे के लोटे में आपको थोड़ा सा गंगा जल लेना है, शुद्ध जल लेना है और लाल मिर्च के ग्यारह बीज डालकर और थोड़ा सा शहद डालकर सूर्यदेव को जल देना है। ये काम आपको ज़रूर करना है। जब आप सुबह स्नान कर लें उसके बाद आप भगवान सूर्यदेव को जल सबसे पहले अर्पित करेंगे और उस जल में आपको लाल मिर्च के ग्यारह बीज डालने हैं, थोड़ा सा शहद डालना है और सूर्यदेव को मंत्रों के साथ अर्घ्य देना है। ओम सूर्याय नमः, ओम भास्कराय नमः, या फिर गायत्री मंत्र का जाप आप कर लें। इस तरह से आप भगवान श्री सूर्यदेव को जल अर्पित करें, धूप दीप दिखाएं। इससे क्या होगा, ये एक उपाय है जो आपको जीवन के हर क्षेत्र में सफलता दिलाएगा। सूर्य मान सम्मान का कारक है, सूर्य प्रतिष्ठा का कारक है, सूर्य से यश की प्राप्ति होती है, सूर्यदेव की पूजा से जीवन के हर सुख की प्राप्ति होती है। तो अगर आपको सम्मान चाहिए, प्रतिष्ठा चाहिए, विजय चाहिए अपने जीवन में, तो सूर्यदेव की आराधना आप प्रतिदिन करें। और आज एकादशी का व्रत है, भगवान श्री राम सूर्यवंशी थे, तो सूर्यदेव की पूजा का आज के व्रत में बहुत अधिक महत्व है। तो आप सूर्यदेव को जल जरूर अर्पित करें और इसी तरह से आपको सूर्यदेव को जल आज अर्पित करना है ताकि आपको जीवन के हर क्षेत्र में सफलता मिले। तो उम्मीद करती हूँ आज की जो ये विशेष जानकारी है, जो कि Vijaya Ekadashi के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगेगी। आपको इससे लाभ होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और शेयर कर दीजिए इस वीडियो को फैमिली फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस तरह की सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।